हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने totallearning चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम केमिस्ट्री के टॉप 100 वीवीआई क्वेश्चंस को जानेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप हमारे वीडियो के अंत तक बने रहें तो आप इस क्वेश्चन को हल कर पाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वो कौन-कौन से वीवीआई क्वेश्चंस हैं। तो question number one, question number one कहता है पदार्थ के परमाणुवाद के प्रणेता कौन थे? तो पदार्थ के परमाणुवाद के प्रणेता कौन थे? तो वो थे कौन थे? डाल्टन थे। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो कहता है किसी पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण, क्या सबसे छोटा कण जिसका विभाजन नहीं किया जा सकता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे डाल्टन ने क्या कहा था? तो उसे परमाणु कहा था। ठीक है, यानी दूसरा का सही आंसर हो जाएगा परमाणु। और एक बात, अब इसे, इस नियम को क्या कहेगा, गलत साबित कर दिया गया है। आज के आधुनिक वैज्ञानिक ने इस नियम को गलत कर दिया है। अब परमाणु को भी विभाजित किया जा सकता है, मुख्य रूप से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है निम्न, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। तो पहला कहता है प्रोटॉन, प्रोटॉन की खोज किसने किया था? रदरफोर्ड ने, ये सही है। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने किया था, ये भी सही है। इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने किया था, ये भी सही है। लेकिन प्रोटॉन का खोज युवाका ने नहीं किया था, बल्कि मैक्स, मैक्स ने किया था। किसने किया था? मैक्स ने। इनका पूरा नाम था मैक्स प्लांक। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी फोटोन। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर के बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है परमाणु के नाभिक में सदैव होता है। तो परमाणु के नाभिक में सदैव क्या होता है? तो नाभिक में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन दो होते हैं। तो यानी पहला, चौथा का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है रेडियो सक्रिय सक्रियता का पता सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो सर्वप्रथम किसने लगाया था? तो इसका सर्वप्रथम पता लगाया था हेनरी बेकुलर। कौन थे? हेनरी बेकुलर थे जो सबसे पहले पता किया था। चलिए question number six, question number six कहता है कपूर को निम्न विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है। तो कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध करते हैं? तो उसको शुद्ध करते हैं ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा। ठीक है, तो छह का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात कहता है परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को कहा जाता है। तो इसे कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है परमाणु क्रमांक कहते हैं। ठीक है, यानी प-, च-, सात का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट कहता है सामान्य ताप एवं दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम अणु का आयतन होता है। ठीक है, एक ग्राम अणु का आयतन कब कितना होता है? जब ताप और दाब समान अवस्था में हो। तो इसका आंसर हो जाएगा बाईस पॉइंट फोर लीटर होता है, ठीक है, यानी आठ का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है एक मोल में कुल परमाणुओं की संख्या है, एक मोल में कुल परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? तो इसे हम लोग एवोगाड्रो संख्या भी कहते हैं, जिसे एवोगाड्रो की संख्या के नाम से भी जानते हैं। तो इसका हो जाएगा six point zero two three into ten to the power twenty three, यानी नौ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दस कहता है रेडियम की खोज किसने की? तो रेडियम की खोज किसने की थी? तो रेडियम की खोज रॉबर्ट पियरे, रॉबर्ट पियरे तथा मैडम क्यूरी, इन दोनों ने की थी, ठीक है। तो यानी दस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है निम्न में सार्वत्रिक विलायक है, जिसे यूनिवर्सल सॉल्यूशन इंग्लिश में कह सकते हैं यूनिवर्सल। तो यूनिवर्सल किसे कहा जाता है? तो वो है जल। तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारह कहता है अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस पर क्या प्रतीत करता है, ठीक है। तो वो नीले लिटमस पर क्या प्रतीत करेगा? तो वो नीले को लाल कर देगा, यानी बारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या अम्ल नीले को लाल करता है और क्षार लाल को नीला करता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है रक्त का एचपी मान कितना होता है, यानी क्या कहते हैं एचपी मान, एचपी मान पूछ रहा है तो रक्त का एचपी मान होता है सेवन पॉइंट फोर होता है, ठीक है। रक्त का एचपी मान कितना हो जाएगा? सेवन पॉइंट फोर। तेरह का सही आंसर हो गया option number C. Sorry friends, इसका एचपी नहीं पीएच होगा, ठीक है, पीएच मान, ठीक है, सॉरी। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। शुद्ध जल का आप लोग को पता ही होगा क्या होता है, सात होता है, यानी चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है ड्यूट्रियम में होता है, ड्यूट्रियम में क्या होता है? तो ड्यूट्रियम में एक न्यूट्रॉन होता है और एक प्रोटॉन होता है, ठीक है। तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है सबसे हल्का तत्व है, तो सबसे हल्का तत्व क्या हो जाएगा? तो सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो वो है हाइड्रोजन, ठीक है। तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करते चलें। तो ऑक्सीकरण में, ऑक्सीकरण में क्या होता है? ऑक्सीकरण में होता है, ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉन को मुक्त किए जाते हैं, ठीक है। ऑक्सीकरण में क्या किया जाता है? इलेक्ट्रॉन को मुक्त किया जाता है, यानी सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है वायु है, तो वायु आप लोग को पता ही होगा कि वायु एक मिश्रण है, इसमें सभी सभी गैसें मिक्स होती है। अठारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था, ठीक है। तो किसने किया था? तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं।
न्यूलैंड ने, न्यूलैंड ने, मेडलिप ने, मोस्ले ने, मेंडल ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेंड, मेंडलिफ ने किया था। किसने किया था? मेडलिफ ने, यानी 19 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 और हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 20 कहता है सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन है? तो वो है फ्लोरीन, ठीक है। फ्लोरीन को सबसे विद्युत ऋणात्मक तत्व कहते हैं, यानी 20 का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें ताकि वो लोग भी अपने एडमिशन ले सके, पैरामेडिकल में अच्छे अंक प्राप्त कर सके। चलिए वीडियो में बस इतना ही।